वेल्कम टू माई चैनल बहुत ही नुट्रिशियस फूड है कॉंस्टिपेशन आपकी दूर करता है बहुत ही लाइट वेट होता है और वेट लूज करना चाहते हैं तो बारले इस दी बैस थिंग लूज वेट तो विदाउट फर्दर लेट लेट्स केट सबसे पहले बारले ओर्स लिया है आपको इजीली मार्किट से मिल जाएंगे इनको मैंने लेके तो मोटा मोटा दानेदार किया है इनको ज्यादा बारी ग्राइन करना पीसने के बाद अब इनको हल्की सी आँच पे आप इनको फ्राइ कार लेंगे बून लेंगे तब तक हलका हलका ब्राउनी हो जाता तब तक हम इसको फ्राइ करेंगे और फ्राइ हो गया है अब इसको साइड पे करेंगे और गुड की चाशनी बनाएंगे निलके ब्लकुल नेचिरल शूगर है अगर आप गुड की चाशनी बनाने के गुड की तुग एद रख acesso सोगी मिदा के mom-im justification तो सबसे पहले इसके लिए मैं औली वाइल ले रही हूँ अगर आप पास ऑली वाइल नहीं है तो आप घार का घी थोड़ा सा यूज कर सकते हैं या फिर आप उस पे मक्षन भी यूज कर सकते हैं अब इसमें दो अलाइची डालूंगी और दो अलाइची डाल के इसको थोड अब इसको अची तरह मिक्स करेंगे यह देखें कि इतना प्यारा कलर आया है यह तो अभी से बहुत जमी जमी लाग रहा है अब इसमें मैं मिल्क डाल रही हूँ लेकिन अगर आप थाइराट के पेशेंट हैं जो डेरी प्रोड़क्स नहीं ले सकते तो आप मिल्क को इसको स्किर हैं मिल्क डालने के बाद थोड़ी देर मिक्स करेंगे हलकी सी याच पिसको पकने देंगे तब तक आइल नहीं छोड़ देता और यह देखें है यमी जमी सा हलवा बिल्कुल तियार हो गया अब इसको हम सर्ष करेंगे और यह देखे कितना यमी यमी सा हलवा तियार है मैं इसको खजूर से गारणिश का रही हूँ लेकिन आप इसमें बढ़ाम भी डाल सकते हैं या पिस्टाश्योस भी डाल सकते हैं और यह देखे हलवा यमी यमी सा Lightweight without sugar हलवा तियार है उमीद है friends आपको मेरी ये रेस्पी बहुत पसांद आई होगी अगर आपको पसांद आई है और आप मजीद एट लॉस के लिए यमी यमी सी रेस्पी देखना चाहते हैं तो like, share and subscribe to my channel Thank you